नमस्कार दोस्तों, दोस्तों मैं हूँ राजु सागर और आप देख रहे हैं समझते लो यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की वीडियो में आप जानेंगे कुछ सफिक सब्दों का उच्छारा करना दोस्तों ये हैं कुछ सफिक सब्द तो दोस्तों इन सफिक सब्दों का बॉविल प्रोनेंशेशन रूल्स के अनुसार पढ़ना वड़ा कठिन होता है और इनका उच्चारर भी गलत होता है इसलिए जिन दोस्तों को पता नहीं है वो अक्सर इन सब्दों का उच्चारर गलत करती है तो दोस्तो अगर आप जानना चाहते हैं इन सफिक सब्दों का उच्छारा कैसे करते हैं इस वीडियो को देखिए पूरा अंताग तो दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आपसे अपील है यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज चैनल के लिए सब्सक्राइब कीजिए साथ इसाथ बेल आइकन को प्रेस करके आपको मिलती रहें तो आप वीडियो सुरू करते हैं तो सपिक्स I, Z, E या I, S, E या Y, S, E का उच्चारा आई होता है जैसे किटी साइज के अंत में I, Z, E आया है और यहां पर I, Z, E का उच्चारा आई हुआ है इसलिए इसे किटी साइज पढ़ा जाता है इसी तरह के मैं आपको और सब्सक्राइब बताता हूँ जैसे इंफा साइज, मिनीमाईज, माटेरियालाईज तो इन सभी सब्सक्राइब के अंत में I, Z, E आया है और यहां पर I, Z, E का उच्चारा आई हुआ है अब मैं आपको बताता हूँ I, S, E वाले सब्द जैसे एडवाइज, एडवाइज सब्द के अंत में I, S, E आया है और यहां पर I, S, E का उच्चारा आई हुआ है इसलिए इसे एडवाइज पढ़ा जाता है इसी तरह के और एग्जम्पल देखती है डिस्पाइज, डिमाइज, रिवाइज तो दोस्तों इन सभी सब्दों के अंत में I, S, E आया है और यहां पर I, S, E का उच्चारा आई हुआ है इसके वी अलावा दोस्तों कुछ सब्दों में Y, S, E का उच्चारा आई होता है ऐसे बहुत कम सब्द होती हैं जिनमें की सफिक्स Y, S, E आता है जैसे Analyze, Paralyze इन सब्दों के अंत में Y, S, E आया है तो दोस्तों इहां पर भी Y, S, E का उच्चारा आई हुआ है तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि I, Z, E या I, S, E या Y, S, E का उच्चारा आई होता है अब मैं आपको बदाता हूँ तो दोस्तों सफिक्स C, E, D या S, E, D, E या C, E, D, E का उच्चारा सीड होता है जैसे प्रोसीड प्रोसीड के सब्द के अंत में C, E, D आया है और यहाँ पर C, E, D का उच्चारा सीड होगा है इसलिए इसे प्रोसीड बोलते है इसी तरह से सुपरसीड सुपरसीड सब्द के अंत में S, E, D, E आया है और यहाँ पर S, E, D, E का उच्चारा सीड होगा है इसलिए इसे सुपरसीड बोलते है तो दोस्तों इस तरह के जो सब्द जो होती है वो बहुत कम होती है लेकिन जादातर जो सब्द होती है जिनमें की सफिक्स वर्ड जो होती है वो C, E, D के होती है जैसे रिसीड रिसीड सब्द के अंत में S, E, D, E आया है और यहाँ पर C, E, D, E का उच्चारा सीड होगा है इसलिए इसे रिसीड बोलते हैं तरह यहाँ से मैं आपको और बताता हूँ जैसे एकसीड, इंटरसीड, पंसीड, सीड इन सभी सब्दों के अंत में C, E, D, E आया है और यहाँ पर C, E, D का उच्चारा सीड होगा है अब मैं आपको बताता हूँ अगले सफिक्स वर्ड तो दोस्तों सफिक्स यूएस या O, U, S का उच्चारा सा होगा है जैसे केमपस, केमपस सब्द के अंत में U, S आया है और यहाँ पर U, S का उच्चारा सा हुआ है इसलिए इसे केमपस पढ़ा जाता है इसी तरह से अन्य सब्दों को देखते हैं जैसे इस्टेटस, एपरेटस, केक्टास, इस्टीमल्स इन सब्दों के अंत में U, S आया है और यहाँ पर U, S का उच्चारा सा हुआ है अब मैं आपको बताता हूँ O, U, S वाले सब्द जैसे डेंजर्स, डेंजर्स सब्द में O, U, S आया है और यहाँ पर O, U, S का उच्चारा सा हुआ है इसलिए इसे डेंजर्स पढ़ा जाता है इसी पिरकार से जेनरस, मारवल्स, रिडिकल्स, हूम राश्व तो देखा दोस्तों इन सभी सब्दों के अंत में O, U, S आया है और O, U, S का उच्चारा सा हुआ है अब मैं आपको बताता हूँ नैश्ट सफिक्स तो दोस्तों सफिक्स C, Y या S, Y का उच्चारा सी होता है जैसे पॉल्सी पॉल्सी सब्द के अंत में C, Y आया है और यहां पर C, Y का उच्चारा सी हुआ है इसलिए से पॉल्सी पढ़ा जाता है इसी तरह से फाल्सी ओप्टीनेसी प्राइवेसी लिट्रेसी तो दोस्तों इन सभी सब्दों के अंत में C, Y आया है और यहां पर C, Y का उच्चाराण C, Y अब मैं आपको बताता हूँ, S, Y के सफिक्स वर्ड जैसे हिपोकिर्सी हिपोकिर्सी सब्द के अंत में S, Y आया है और यहां पर S, Y का उच्चाराण C हुआ है इसलिए इसे हिपोकिर्सी पढ़ा जाता है इसी तरह से हिर्सी अपोश्टसी फैंटसी इंडियो सिंक्रेसी तो देखा दोस्तों इन सवी सब्दों के अंत में S, Y आया है और यहां पर S, Y का उच्चाराण C हुआ है दोस्तों यह थे कुछ सफिक्स सब्द जिनकी स्पेलिंग डिफ्रेंट थी पर उच्चाराण सेहम थे तो दोस्तों इस वीडियो फिलाल इतना ही तो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियो की नौटी देकेशन आपको मिल सके थेंकियो फोर वाचिंग माई वीडियो